नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल My Jyotish में। आज मैं आपको एक ऐसे अचूक उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ जिससे आपको आसानी से नौकरी मिल सके। कोरोना महामारी ने हमारी ज़िंदगी को काफ़ी प्रभावित कर दिया है, यहाँ तक कि कईयों की नौकरियाँ भी गई हैं। अब जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, या तो उन्हें नौकरी नहीं मिल रही या वो असफल हो रहे हैं। ऐसे में आज हम आपको हमारे किचन से लेकर पूजा तक में इस्तेमाल होने वाली एक छोटी सी चीज़ के बारे में बताएंगे जो न केवल आपको नौकरी दिलाएगी बल्कि स्वस्थ भी रखेगी। पूजा पाठ और हर धार्मिक कार्य में लौंग का प्रयोग किया जाता है। पूजा करने की सामग्रियों में से लौंग एक प्रमुख सामग्री मानी गई है। लौंग को मसाले और औषधि के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। आइए जानते हैं कि लौंग के कौन से ऐसे उपाय हैं जिसे करने से आपके घर में सुख समृद्धि आती है और बिगड़ते काम बनने लगते हैं। अगर आप पांच लौंग और तीन बड़ी इलायची को कपूर के साथ लेकर किसी पात्र में शनिवार के दिन जलाए और उस अग्नि को पूरे घर में दिखाए, इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। कपूर को जलाने पर जो खुशबू आती है उससे हवा में मौजूद जीवाणु और विषाणु नष्ट होते हैं, जिससे बीमारी आदि फैलने की आशंका कम हो जाती है। अगर आप किसी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो मुंह में एक लौंग का जोड़ा जरूर रखें और आप जब अपने इंटरव्यू वाले स्थान पर पहुंच जाए तो लौंग के टुकड़े को मुंह से निकाल दें। इंटरव्यू में सफलता के लिए प्रार्थना करके अंदर जाए। मान्यता है कि इससे सफलता मिलेगी। अगर आप बहुत मेहनत करते हैं और फिर भी आपको आपके अनुसार फल नहीं मिलता या फिर हर समय आर्थिक परेशानियां आपको रहती हैं, तो मंगलवार को हनुमान जी के सामने एक लौंग का जोड़ा सरसों के तेल के दीपक में डालकर प्रज्वलित करें। साथ ही हनुमान चालीसा का भी पाठ करें। इसके बाद उनसे उनके समक्ष प्रार्थना करें। कार्यक्षेत्र में मन लगाकर मेहनत करें, आपकी परेशानियां अवश्य दूर होंगी। अगर आपके पैसे कहीं अटके हुए हैं या आपने किसी को उधार दिया है और वो व्यक्ति आपको आपके पैसे नहीं दे रहा है तो उसे वापस पाने के लिए लौंग का ये उपयोग करें। पूर्णिमा या अमावस्या की रात्रि के दिन कपूर और 21 लौंग से माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए हवन करें। माँ लक्ष्मी के सामने पूर्ण विश्वास के साथ प्रार्थना करें, आपको सफलता जरूर मिलेगी। अगर आपका कोई काम बनते बनते रह जाता है तो शनिवार के दिन तेल का दीपक जलाएं और उसमें दो जोड़े लौंग के डालें। उस दीपक को घर के अंधेरे कोनों में रखें जिससे वहाँ प्रकाश हो जाए। इससे नकारात्मक शक्तियाँ दूर होती हैं। ये उपाय नियमित रूप से हर शनिवार को करें। इससे आपके बिगड़ते कार्य पूरे होने लगते हैं, घर में शुभ कार्य होने लगते हैं और साथ ही यदि कोई व्यक्ति बीमार है तो वो भी स्वस्थ होने लगता है।
प्रतिदिन माँ लक्ष्मी की पूजा करें और पूजा करते समय माँ लक्ष्मी के सामने हर दिन गुलाब के फूल और एक जोड़ा लौंग अर्पित करें। कम से कम ये उपाय हर शुक्रवार के दिन अवश्य करें। इससे घर में बरकत बनी रहती है, माँ लक्ष्मी की कृपा भी आपको प्राप्त होती है। इसके अलावा शुक्रवार के दिन किसी काले कपड़े में पांच कौड़ियाँ और पांच लौंग रखकर बांध दें। इस पोटली को धन के रखने वाले स्थान पर या तिजोरी में रखें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से धन की बरकत होती है।